तो हेलो दोस्तों, स्वागत है एक नई वीडियो में। तो आज की वीडियो में बात करने वाले हैं भाई तीन गेम्स से रिगार्डिंगली। सबसे पहले बात करेंगे UGW के बारे में, जिसमें उसके ग्राफिक के बारे में बात करने वाले हैं। उसके बाद हम बात करने वाले हैं भाई एक नए वैलोरेंट मोबाइल के बारे में, तो भाई उसके बारे में भी पूरी डिटेल्स वगैरह मैं आपको बताने वाला हूँ। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है, आज बात करने वाले हैं भाई फ्री फायर के बारे में। और भाई जो भी मैं इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड कराने वाला हूँ फ्री फायर के बैन और फ्री फायर के लॉन्च से रिलेटेड, वो भी एकदम जेन्युइन और लेजिट इन्फॉर्मेशन है। तो अगर कोई भी ये नया बंदा मेरी वीडियो देख रहा है जो भाई फ्री फायर खेलता है और मेरा नया सब्सक्राइबर बनने जा रहा है, तो उसको मैं प्रूफ भी देने वाला हूँ कि भाई क्यों तुम्हें मेरी इन्फॉर्मेशन के ऊपर बिलीव करना चाहिए। तो वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक जरूर देखना, और अगर आप चैनल पर नए हो तो भाई सब्सक्राइब भी जरूर कर देना, क्योंकि यहाँ पे भाई ऐसी वीडियो तुम्हें डेली देखने को मिलती है। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं भाई UGW के बारे में। UGW का फेस वन का टेस्ट तो तुमने देख ही लिया होगा, ऑब्वियसली बात है। यूट्यूब पे तुमने गेम प्ले वगैरह भी देख लिए होंगे, कल मैंने इसके ऊपर वीडियो भी बनाया था, वो भी तुमने देख लिया होगा। लेकिन सबसे मेन इंपॉर्टेंट चीज़ है, तुमने जो नहीं देखा होगा वो नहीं देखे होंगे इसके ग्राफिक कि भाई इसके ग्राफिक कौन से लेवल पे किस तरह के लगते हैं, तो वो मैं आपको दिखाने वाला हूँ। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं इसके ग्राफिक सेटिंग्स के बारे में कि इसके अंदर कौन कौन सी ग्राफिक सेटिंग्स तुम्हें देखने को मिलती है। तो यहाँ पे बात कर लेते हैं इसके इंटरफेस की। तो इंटरफेस कुछ इस तरह का है इसके जो सेटिंग्स के अंदर है। तो यहाँ पे तुम्हें स्मूथ, बैलेंस, एचडी और अल्ट्रा एचडी का ऑप्शन देखने को मिलता है। और अगर फ्रेम रेट की बात करें तो तुम्हें लो, मीडियम, हाई, अल्ट्रा ही देखने को मिलता है। तुम्हें भाई यहाँ पे जो है एक्सट्रीम वगैरह देखने को नहीं मिलता है। और अगर शेडो सेटिंग की बात करें तो यहाँ पे ऑफ है, अगर तुम स्मूथ करोगे तो ऑफ ही हो जाएगा। उसके बाद लो है, मीडियम है, हाई है, और नीचे तुम्हें देखने को मिलता है कलर ग्रेडिंग वाला ऑप्शन। तो भाई कलर ग्रेडिंग वाले ऑप्शन मैंने ट्राई किया था, इतना कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, मे बी शायद सारे सेम के सेम है, इतना कोई ज़्यादा डिफरेंस वगैरह नहीं देखने को मिला है। तो अब मैं दिखाने वाला हूँ तुम्हें स्मूथ, बैलेंस, एचडी और अल्ट्रा ग्राफिक भाई किस तरह के है। तो यहाँ से तुम भाई कंपैरिजन कर सकते हो कि भाई UGW के ग्राफिक किस तरह के होने वाले हैं। तो ये भाई फाइनल ग्राफिक नहीं है, जैसे मैंने तुमको बोला है कि गेम अभी भाई बीटा स्टेज पे है, अभी टेस्टिंग में है, अभी डेवलपमेंट में है, अभी भाई और ज़्यादा ग्राफिक वगैरह जो है इन्हांस होंगे। लेकिन यहाँ पे एक बात देखने की ज़रूर है कि एचडी और अल्ट्रा एचडी ग्राफिक जो तो है तुम्हें सिमिलर ही लगेंगे, मेरे को भी शायद सिमिलर ही लग रहे हैं, तुमको भी शायद सिमिलर ही लगेंगे। तो भाई UGW के ग्राफिक कुछ इस लेवल के हैं। और बात रही लो एंड डिवाइस पर चलने की, तो ऑब्वियस सी बात है स्मूथ वाला ऑप्शन अगर इसमें है अवेलेबल तो यार लो एंड डिवाइस में इजीली चल जाएगा, क्योंकि पबजी लाइट में भी स्मूथ वाला ऑप्शन अवेलेबल है और उस वो भी भाई चल जाता है। और गेम साइज़ की बात करें तो गेम साइज़ एक डेढ़ जी बी के आसपास अभी फ़िलहाल के लिए है, लेकिन अच्छी बात है गेम साइज़ छोटा होने की वजह से जो है गेम लो एंड डिवाइस में भी ईजिली चल जाएगा।
तो अब बात कर लेते हैं वैलोरेंट के एक कॉपी के बारे में। इसका एक कॉपी पहले भी आया था जिसका नाम था भाई हाइपर फ्रंट। तो भाई वो वाला तो कॉपी जो है वो गायब हो गया क्योंकि वो भाई ग्लोबली अवेलेबल था। लेकिन इसका एक और वर्जन जो है वो नेटीज़ ने भाई चाइना के अंदर दिया है, जिसका भाई नाम है Operation Apocalypse. इसका एक छोटा सा ट्रेलर वगैरह तुम देख सकते हो, यहाँ पे तुम्हें दिखाई दे रहा होगा, बिल्कुल भाई हाइपर फ्रंट की तरह लग रहा है। और जैसे इस गेम के बारे में कुछ और डिटेल आएंगी तो मैं तुम्हें बता दूंगा, सब्सक्राइब करके ज़रूर रखना। लेकिन अगर वैलोरेंट की बात करें तो वो भाई चाइना में चल रहा है, उसके अंदर भाई हैकर भी आ रहे हैं, गेम भी चल रहा है, वो कब तक ग्लोबली आएगा कुछ पता नहीं। लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि जो इस तरह के गेम जो ग्लोबल से हटके वापस चाइना में चले गए उन गेमों का मुझे कम चांस लग रहा है कि वो ग्लोबली वापस आएंगे। जैसे एपेक्स हटके चला गया भाई सुपर एनर्जी हीरो। उसके बाद बात करें हाइपर फ्रंट की, तो हाइपर फ्रंट जो है वैलोरेंट क्या ही कॉपी था, वो भाई वापस चला गया चाइना के अंदर Operation Apocalypse के नाम से। अब भाई पता नहीं चाइना वाले कौन कौन से गेम अभी बंद करके कॉपी करने वाले अपनी कंट्री में, क्योंकि भाई चाइना के अंदर गेमिंग मार्केट काफ़ी ज़्यादा बड़ा है, तो इस तरह के गेम उन्हें ऑब्वियसली बात है चाहिए। वैलोरेंट की बात करें तो वो चाइना में चल रहा है, ग्लोबली उसका कुछ कह नहीं सकते यार, क्योंकि भाई कॉपीराइट वगैरह का भी इशू है, बहुत सारे पंगे रहते ही हैं, क्योंकि किसी और का गेम अगर चाइना वालों ने कॉपी कर दिया है तो वो ग्लोबली उसको लॉन्च करने में भाई प्रॉब्लम तो ऑब्वियस सी बात है उन्हें होगी। और ये कॉपीराइट वाले बहुत बड़े बड़े लीगल मैटर होते हैं यार, ऐसे धीरे से सॉल्व नहीं होते, तो इसमें काफ़ी टाइम लग सकता है। तो इस गेम के बारे में कोई भी डिटेल फ्यूचर में आएगी तो मैं तुम्हें ज़रूर बता दूंगा। अब बात कर लेते हैं सबसे मेन इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में, फ्री फायर इंडिया भाई कब आएगा। तो भाई सबसे पहले तो फ्री फायर वालों को ये कन्फ्यूज़न है कि फ्री फायर क्यों बैन हुआ, किस रीज़न की वजह से बैन हुआ, डाटा सिक्योरिटी या लाना फलाना, वो सारी चीज़ें मैं तुमको अभी क्लियर कर देता हूँ एक सिंपल सी लाइन में। देखो, इंडियन गवर्नमेंट चाहती है कि इंडिया के अंदर गेमिंग इंडस्ट्री ग्रो करे, और गेमिंग इंडस्ट्री ग्रो करवाने के लिए भाई इन्वेस्टमेंट की ज़रूरत है। अब इन्वेस्टमेंट जो है गवर्नमेंट तो करेगी नहीं, इन्वेस्टमेंट करेंगी कंपनियां जिनके गेम ऑलरेडी इंडिया के अंदर चल रहे हैं। टेंसेंट की अगर बात करूं तो टेंसेंट का गेम था भाई पबजी मोबाइल, इंडिया में ऑब्वियसली बात है चल रहा था। टेंसेंट जो है इंडिया से भाई पबजी मोबाइल के थ्रू काफ़ी रेवेन्यू इकट्ठा कर रहा था, और उस रेवेन्यू को वो इंडिया में इन्वेस्ट नहीं कर रहा था, वो रेवेन्यू सारा बाहर लेके जा रहा था, और इंडिया वाले सिर्फ पैसे लगा रहे थे, उनको उसके बदले में कुछ मिल नहीं रहा था इंडिया के अंदर। उसके बाद जो है और कंसर्न भी थे पबजी मोबाइल के अंदर, सिक्योरिटी, डाटा सिक्योरिटी का कंसर्न था। और तुमको लगता होगा कि डाटा की क्या वैल्यू है, तो भाई डाटा की बहुत वैल्यू है। तो भाई जो भी डाटा तुम्हारा है, जो भी यूज़र का डाटा, जो भी इन्फॉर्मेशन होती है उसकी बहुत वैल्यू होती है, वो बहुत भाई एक्सपेंसिव बिकता है। जो मार्केटिंग कंपनियाँ होती हैं ये डाटा उनको जाता है। तो अगर कोई गेम आपका डाटा यूज़ कर रही है, आपसे पैसे भी ले रही है और आपका डाटा भी यूज़ कर रही है, तो ऑब्वियस सी बात है यार, गवर्नमेंट अगर अपने देश के लिए सोचेगी तो ये सारी चीज़ें नहीं होने देंगी। उसी रीज़न की वजह से पबजी का एक तो इन्वेस्टमेंट नहीं है इंडिया के अंदर। पबजी मोबाइल जब इंडिया में था तो पबजी मोबाइल इंडिया से लेके ही जा रहा था, डाटा भी लेके जा रहा था, उसके साथ पैसे भी लेके जा रहा था। इंडिया को बदले में गेमिंग सेक्टर में कुछ मिल नहीं रहा था। सेम ही इशू फ्री फायर के साथ भी है, क्योंकि पबजी मोबाइल जब था और फ्री फायर जब था, वो दो ऐसे बड़े गेम हैं इंडिया के अंदर जिनकी ऑडियंस भाई बहुत नेक्स्ट लेवल पे जिनकी ऑडियंस है। और मैं तुमको ये चीज़ बता दूं, फ्री फायर का भी सेम कॉपी वाला रीज़न ही था कि वो लेके भी जा रहा था और साथ में जो है डाटा की भी वैल्यू है। तो अभी बात कर लेते हैं भाई free Fire India का क्या हुआ। देखो भाई, जिस तरह से बीजीएमआई आया रिप्लेस करने के लिए पबजी मोबाइल को, उसी तरह से भाई Free Fire India आया है रिप्लेस करने को फ्री फायर। तो भाई यहाँ पे मैं तुम्हें एक चीज़ बता दूँ, अब तुम लोग मेरी इन्फॉर्मेशन के ऊपर क्यों भरोसा करोगे? तो तुमको पता है फ्री फायर बैन हुआ था 2022 में, मे बी फरवरी के आसपास शायद बैन हुआ था। लेकिन इसके बारे में मैंने तुम्हें भाई अपने Instagram Channel पे बहुत पहले ही बता दिया था, क्योंकि बहुत सारे लोग मेरे इंस्टाग्राम पे जुड़े थे। मैंने वहाँ स्टोरी लगा के तुमको ये चीज़ बताया था। तो स्टोरी तुम सामने दे सकते हो। स्टोरी है चार अगस्त 2021 की भाई Free Fire India में जो है बैन होने वाला है, उसी रास्ते पे चल रहा है। अब इसका सबसे बड़ा रीज़न, इंडियन गवर्नमेंट चाहती है कि इंडिया में गेमिंग सेक्टर ग्रो हो और ऐसे गेम जो हार्मफुल होते हैं, ऐसे गेम जो डाटा सिक्योरिटी के लिए कंसर्न होते हैं, उन गेम को भाई रिप्लेस किया जाए या उन गेम के लिए पॉलिसीज़ वगैरह बनाई जाए। तो सेम वही चीज़ जो पबजी मोबाइल के साथ हुई थी, सेम वही चीज़ फ्री फायर के साथ भी हुई है। गवर्नमेंट ने इनको पहले बोला था कि भाई तुम ये सारी चीज़ें कर लो, इन्होंने नहीं किया, इन्होंने इतना सीरियस नहीं लिया गवर्नमेंट को, इस वजह से भाई फ्री फायर को इंडिया से भाई हटा दिया। और इसके बारे में मुझे पहले ही पता चल गया था, इसलिए मैंने तुम्हें स्टोरी लगा के इस चीज़ के बारे में बताया था। उसके कुछ ही महीने बाद जो है तुम्हें फ्री फायर जो इंडिया में बैन हो गया। अब बात कर लेते हैं फ्री फायर मैक्स तो इंडिया में चल रहा है। हाँ भाई फ्री फायर मैक्स तो इंडिया में चल रहा है, लेकिन भाई उसका भी कुछ ज़्यादा पता नहीं है, क्योंकि मैं तुम्हें एक चीज़ बता दूं, गवर्नमेंट का कंसर्न है data security. Free Fire India को वापस लाने के लिए सबसे पहली शर्त यह है कि आप इंडिया के अंदर इन्वेस्टमेंट करो गेमिंग सेक्टर के अंदर। दूसरी सबसे बड़ी चीज़ ये है कि आप जो हमारा डाटा है वो हमें सिक्योर चाहिए इंडिया के अंदर ही। तो इसी चीज़ को फॉलो करते हुए फ्री फायर ने भाई योटा के साथ है, योटा एक इंडियन डिजिटल कंपनी है, डाटा डाटा सिक्योरिटी वाली जो भी है, डाटा स्टोर करने वाली, तो उनके साथ इन्होंने कोलैबोरेशन किया है। अभी Free Fire India वालों का जो भी डाटा है वो भाई स्टोर होगा इंडिया में। और भाई इस प्रोसेस को टाइम लगता है, ये एकदम से नहीं होता। फ्री फायर प्ले स्टोर पे आ चुका था, प्री रजिस्ट्रेशन हो चुका था, बहुत लोगों ने, बहुत सारे सेलिब्रिटी, धोनी जैसे सेलिब्रिटी इसके अंदर आ भी चुके थे, लेकिन ये गेम अटक गया। क्यों अटक गया? फ्री फायर ने ये बोला था हम गेम भी चलाएंगे, हम इस चीज़ को करते भी रहेंगे, लेकिन गवर्नमेंट ने साफ मना कर दिया। गवर्नमेंट ने सीधा बोला पहले ये चीज़ कंप्लीट करो, उसके बाद जो है तुम गेम को चला सकते हो। और इसी रीज़न की वजह से जो गेम भाई, मैं अगर गलत नहीं हूँ तो सितंबर के आसपास में भी शायद गेम जो है वो रिलीज़ हो जाना चाहिए था, लेकिन नहीं हुआ। अभी तक लोग भाई वेट कर रहे हैं कब आएगा कब नहीं आएगा। जब तक ये चीज़ें फिक्स नहीं होंगी तब तक भाई फ्री फायर का अभी कोई भी सिचुएशन नहीं है। और अभी और कितना टाइम लग जाएगा इस चीज़ को फिक्स होने में? इस चीज़ को भी फिक्स होने में कम से कम चार साढ़े चार महीने और लगेंगे। साढ़े चार महीने के अंदर तुम्हें देखने को मिल जाएगा, क्योंकि सर्वर बिल्ड करना, उसके बाद जो तुम्हारा डाटा ग्लोबल सर्वर में पड़ा है उसको वापस ब्रिज बनाना इंडिया वाले डाटा सर्वर, इसमें भाई बहुत टाइम लगता है। और उससे पहले फ्री फायर गरेना को जो है कुछ इन्वेस्टमेंट भी इंडिया के अंदर दिखानी पड़ेंगी। अब वो किस सेक्टर में दिखाएंगे, कैसे करके दिखाएंगे, उस सब की भी प्लानिंग लगती है। लेकिन जब तक ये चीज़ नहीं होगी फ्री फायर इंडिया भाई अभी नहीं आ सकता, ऐसे ही रहेगा, होल्ड पे ही रहेगा, क्योंकि बहुत कुछ चीज़ें फ्री फायर के अंदर इन्होंने वापस से बिल्ड करनी है, जो कि भाई इंडिया में गेमिंग लॉ के हिसाब से ही चलेगा। तो भाई जितने भी भाई फ्री फायर वाले हैं, कोई भी अगर फ्यूचर में इन्फॉर्मेशन आएगी इस चीज़ के तो मैं तुम्हें भाई वीडियो बना के ज़रूर बता दूँगा। तो आज की वीडियो में इतना ही था, आई होप सो तुम्हें अच्छा लगा होगा। तो मिलते हैं नई वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।